हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के course code B fifty nine B A honours economics के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। एंट्रेंस टेस्ट की एलिजिबिलिटी क्या है, एंट्रेंस टेस्ट कब होगा और एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट कब आएगा, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं एक चीज़ और इसमें डिस्कस करना चाहूँगा। बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स अगर हम बात करें तो पहले इसका कोर्स कोड था बी ज़ीरो फोर, जिसका जो एंट्रेंस टेस्ट अगर मैं बात करूँ तो B B A, B com honours और बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स, इन तीनों का एक ही एंट्रेंस टेस्ट होता था, ठीक है। लेकिन 2021 अब से अब से इसका क्या हो गया है, अलग एंट्रेंस टेस्ट हो गया है बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का, ठीक है। तो ये डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए, क्या एंट्रेंस टेस्ट पहले सेम होता था या नहीं होता था, या इस बार से अलग हुआ या पहले से अलग हुआ है। तो ये डाउट अब आपका क्लियर हो गया होगा। इस ईयर से 2021 से बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का अलग से एंट्रेंस टेस्ट है, पर क्या सिलेबस में चेंजेस है उसकी वीडियो चैनल पे अपलोड हो जाएगी, उसके रिगार्डिंग आपको परेशान नहीं होना है। आइए बात करते हैं अब एंट्रेंस टेस्ट की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के जो एंट्रेंस टेस्ट की एलिजिबिलिटी है, आपने क्लास ट्वेल्थ में आपके एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए। देखिए लिखा है यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट और an equivalent examination with not less than 50% marks in aggregate of best 5 paper. अगर आपके क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन या और एन इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन अगर आपके 50% मार्क्स हैं तो आप एंट्रेंस टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब बात आ जाती है कि आर्ट्स के बच्चे एलिजिबल हैं, कॉमर्स के या फिर साइंस के, तो यहाँ पर ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेंशन है सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट। तो आप कोई सी भी स्ट्रीम से हो, फ़र्क नहीं पड़ता है, चाहे आप आर्ट्स से हो, चाहे आप कॉमर्स से हो, चाहे आप साइंस से हो। अगर आपके 50% मार्क्स हैं बेस्ट 5 पेपर में तो आप एंट्रेंस टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। मान लीजिए आपके पास जो है क्लास ट्वेल्थ बोर्ड में 5 पेपर हैं, एक बच्चे के पास 6 पेपर हैं, तो 5 है, आपको एग्रीगेट कर लेना है, बेस्ट 5 का डिवाइड बाय 5 कर लेना और आपको पता चल जाएगा, आपको यहाँ पे टोटल ही करना है सीधा। लेकिन जब आपके पास 6 सब्जेक्ट्स हैं तब आपको यहाँ पे अपने बेस्ट 5 चूज़ करने हैं। यहाँ तो आपको चूज़ नहीं करने, आपको अपने सब्जेक्ट का टोटल करना है और डिवाइड बाय 5 कर लेना है और 50% है या नहीं आप चेक कर लेना है। पर यहाँ पे आपको अपने बेस्ट 5 का टोटल करना है और उसको चूज़ करके डिवाइड बाय 5 कर लेना है, ठीक है। नॉर्मली 50% सब बच्चों के मार्क्स होते ही हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एंट्रेंस टेस्ट। तो एंट्रेंस टेस्ट जो है वो है 11 अगस्त, 11 अगस्त को आपका एंट्रेंस टेस्ट है 2021 और टाइमिंग है 2:30 टू 4, 1.5 आवर है आपके एंट्रेंस टेस्ट के लिए आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है। और रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो रिजल्ट्स नॉर्मली जो होता है Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस टेस्ट का 10 टू 15 डेज़ में आ जाता है। जैसे यहाँ पर एक्सपेक्टेड डेट दी हुई है 30 अगस्त टू 31 अगस्त, तो मतलब इस बीच में आपका एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आ जाएगा। नॉर्मली हो सकता है इससे पहले भी आ जाए, तो आपको एक एक्सपेक्टेड डेट सारी चीज़ें दे दी गई है, ठीक है। Thank you.